आज का सेटमर नभराठ में देखते हैं क्या-क्या सवाल है और कैसे के सवाल आपके एक्जाम पे बन सकते हैं तो यहाँ पर एरीगवेट की बात हो रिज़ें रिज़ें में कितने मंडल है कुल में बिलाकर यहाँ पर 10 मंडल है अगर सुक्त की बात कर लिया जा तो 1028 सुक्त है ये जो मंडल की बात हो दस मंडल में भी आपका तीन जो ऐसे मंडल है तीसना मंडल हो गया, नॉमा मंडल हो गया और दसना मंडल हो गया ये काफी बयाद important होता है पहले देखी गायतरी मंदर का अगर मैं बर्नन की बात करें तो रिग वेत के तीसले मंडल में जैसा कि मैंने भी बता था तीसले मंडल में कौन है रिग वेत का बर्नन है वही गायतरी मंदर को किसको समरपित है गायतरी मंत्र जो है भवान सुरु को समरपित है या सावित्री जिसको कहते है भवान सुम को जो समरपित मंडल है भवान सुम को समरपित मंडल कौन है रीगवेत का नॉमा मंडल ये नॉमा जो मंडल है आपका रीगवेत का जो है यहाँ पर सोम जो है सोम भवान सोम को समरापिध है रिगवित का नौमा मंडल फिर बात कर रहे है पुरुसुक्त की मैं बात करूँ पुरुसुक्त का वरन किस मंडल में क्या गया है तो रिगवित के दसमें मंडल में क्या गया है यही वो दसमा मंडल तो मैंने मंडल तीन जो तिस्रा है आपका नौमσα है उर दसबा यह तीं जरू याद रखीगा का जबा मंदल है इसमें चार वर्ण does का उले पहली वाल इसमें क्या गया जैसे कि आपका ब्रहामन हो गया च्षुतरी हो गया ट side ठीक है चलिए नेक्स सवाल पर आते हैं होत्री यह होत्री कहते किसको है रीग वेद के जो रिचाओं को पढ़ने वाले रिशी होते थे उनको कहा जाता था होत्री ठीक वही अगन्या किसको कहा जाता था तो रीग वेद में गाय को कहा जाता था अगन्या कर्मकांड प्रजापती की दो पुत्रियां का नाम क्या है सभा और समीती प्रजापती की दो पुत्रियां कहलाती थी जवाल उपनिशद में कितने वर आश्रमों का उलेख है चार वर आश्रम का इसमें उलेख है मुंडक उपनिशद जो सत्मेव जयते जो सब्द है ये कहां से लिया गया है आपका मुंडक उपनिशद से लिया गया है इतरे जो सब्ध है ठीक है इतरे विध का ब्रहामन गरुन्ध है तो याद रखिया गूरीग वेइत का है वही सत्पत की मैं बात करूँ सत्पत किस वेइत का ब्रहामन गरंद है सत्पत हो गया अजुर्बेद गोपत किस वेद का ब्रामन गर्ण थे अथरवेद का एक ऐसा वेद जो गद और पद दोनों में है वो है अजुरवेद तो एक तो सत्पत जो वेद हो गया वो आपका अजुरवेद से सम्मंदित है और गद इवंपद दोनों वाला जो वेदर वो क्या है आपका अजुर्बेद सिक्छा, कल्प, निरुक्त, व्याकरन, छंद और जोतिस ये जो छे है छे के छे ये क्या है आपके ये छे के छे है आपके वेदांगों की संखे कितनी हो गई छे हो गए, मेगासनिस किसके दर्वार में भारत आया था, चंद गुप्त मोर के दर्वार में आता है और इंडिका जो पुस्तिका है, इसी के दोरा लिखी गई थी, किसके दोरा मेगासनिस के दोरा लिखी गई थी यह सवाल अगर आपसे पूछ लाज़ दो था तो सेलिकस निगेटर हेसे में तो यह दो याद रख़एन रखेगा पुस्तथ यह पुस्तक है जो अपना पुस्तक में लिखा था उसका नामे सू यी की जो की यात्रा वृतांत है किसकी लिखी पुष्टक के हिंसां की है तो इसने अपने जो अपना यात्रा वृतांत है वो सू यी की में ही लिखा था किताब अलहिंद किसकी लिखी पुष्टक है अलबरूनी की लिखी पुष्टक है अगर तवाल पुछ रहे थे कि अल बरूनी भारत किसके साथ आया था महमूद गजनाभी के साथ भारत आता है वही सवाल अगर आपसे पूछ रहे ला किसकी लिखी पुछ थी इवन बतूता की लिखी पुछ थी ये भी आपको नोट करके रखना है सिंदूग सभिता की खोज किस ने किया था दया राम सहानी के तवारा किया गया था उन्हीं से 21 में सवाल पर आते कास यूगिन सभिता या जिसे आद एतिहासिक कालीन सभिता कहते है इसका उधारन है सिंदूग और हरपत सभिता यह कैसे सभिता थी आपकी कास यूगिन सभिता थी या आद एतिहासिक काली सभिता थी सवाल अगर आपसे पूछ लाजाए बदाई सिंदू घाटी सभिता का प्रचाल कहां से कहां तक था अगर यहां पे अगर देख लिया जाए नौर्थ साथ हो गया इस्ट और वेस्ट हो गया तो पूरब से पस्षिम पूरब से पस्षिम के अगर में बात करूँ तो पूरब की ओर क्या था आलिम गिरपूर ठीक है वहीं पस्षिम की ओर क्या था सुतकाग डोर ठीक है तो पूरब से पस्षिम की में अगर देखा जा तो पूरब की ओर था आलिम गिरपूर और पस्षिम की ओर था सुतकाग डो उत्तर से दक्षिं मांडा उत्तर में और दक्षिं में उस्टा कि बीड के बॉरूर। बरा नाम सुना गो अपने की लोथल क्या था तो एक बंदरगा था गुजरात में यह है ठीक सिंदू सब्विता का एक लोथल जो जगा था वो था क्या आपका बंदरगा था काली बंगा यह वही जगा है जहां पर जूते खेद का क्या मिला है परमान मिला है है कहां राजस्तान में वहीं बात करते हैं चनहुद्रो मन के जो बनाने के करखाना का जो परमान मिलता है वो कहां मिलता है चनहुद्रो में ही मिलता है धोला वीरा धोला वीरा जो है गुजरात में है और सिंदुग घाटी सब्विता के है कमात्र अस्थान जो तीन भागों मे विवक्त है ठीक है बात करते हैं महंजुद्रो महंजुद्रो कहा है पकिस्तान शित्र में इसके बारे में दो-तीन बाते और इंपॉर्टनेट जैसे इसे मरीतों का टेला कहा जाता है पहला फैक्ट है दूसरा इसके कोज करता है कौन थे रस्खाल दास बनर जी और तीसरा बात जो important होता है नुड़तक की जो कांस मुर्थी है यहीं से मिलती है आगे परते सिंदु गार्टी सब्विदा की दो प्रमुफ फसले most important question एक्जाम में बहुत वार पुछा है ग्वेहू और जो ठीक है बहुत गरंथ अंगुत्तर निकाय है पहला चीज है कि अंगुत्तर जो निकाय है किस धर्म से सम्बंदीत है तो बहुत धर्म से सम्बंदीत है और इसमें कितले महाजनपद का उलेख किया गया 16 महाजनपद का उलेख किया गया है अंगुत्तर निकाय का समध किस धर्म से तो बहुत गर्म से है अभी मैंने बताते हैं इंपॉर्टन कोशन है और कई बार भी एक्जामी इसको पूछा जा चुका है नेक्स सवाल पर आते हैं अस्मक महाजनपद दक्षें में गोदावरी नदी के निकट और इसकी जो राज़ानी थी पोटली या पोटल इसको कहते थे वैसूर्ज जन्पत की राजाने थी मतुरा थी मतस जन्पत की राजाने क्या थी विराट नगर और अगर मैं बात करो बस जन्पत की राजाने थी कौसंबी गंधार जन्पत की राजाने थी तक्ष्रिला और कोशल जन्पत की राजाने थी श्रावश्टी लेकिन एक्स सवाल पर आते जीन जीन अर्थाद विजेता निर्गंत अर्थाद बंदनहिन अर्थ अर्थाद पुजे किसे कहा गया महावेश स्वामी को कहा गया और सब क्या अगर धर्म कौन सा तो जयान धर्म से सम्द्धिते ध्यान रखेगा अगर मैं बात कर लो हैं महावीर स्वामी का बच्पन का नाम कहता है वर्दमान था ये भी ध्यार रखना था जीन यानी बिजेता, निर गरंथ यानी अहरत यानी पुज़ किससे समझने थे जैन्धरμ थे और जैन्धर्म में किससे तो महावीर स्वामी जो कि 24 में तधंकर हुए ठीके जान धर्म के 24 में एवा मंतिम तःधंकर हुए और इनका पर्तिक चिंता क्या था आपका सिध्या रखेगा जान धर्म के पहले तृधंकर सवाब अगर आप से पूष लिए ठीक है यहां पर हो गई है विसके बाद करते हैं कि अगर गौतम बुद की बात होगी तो गौतम बुद का अगर जनुत पूछ लिया जाए तो कब हुआ था 563 इश्वी इसापुर्व कहां लुमनी में होता है और मृत्ती होती है 543 सपुर्व कुशिनगर उत्तर परदेश में है चल कि बाद करता है है यहां पर स्वतामबर और दिगंबर का समद्द कि से ज्यांधर्म से है। स्वतामबर और दिगंबर जानधर्म से है जानधर्म में भी एक और important बात ध्यां रखेगा यहाँ पर कि स्वतामबर स्वेत वस्त्र धारन करने वाले को क्या कहा जाता था स्वतामबर स्वेत कपरा या स्वेत वस्त्र धारन करने वाले को क्या कहा जाता था आपका यहां पे स्वेतामबर कहा जाता था वहीं अगर मैं बात करूँ ठीक है वहीं मैं बात करूँ यहां पे किसके जो अनुवनाई होते थे इस जो इस धर्म से रिलेटर थे या इस जो स्वेतामबर वाले मिन्स की सुितांबर, जो अलग से इनका जो भाग में बटा था ठीक है, सुटांबर और दिगंबर तो सस्थख़ल भध्र के अनुनाई कहलाएं सुटांबर वह बात करते हैं दिगंबर नग्र रहने वाले और भध्र बाव के अनुनाई जो थे, आपके क्या थे निगंबर कहलाते थे जान धर्म के अगर मैं बात कर लू जान धर्म के त्री रत्न कौन थे सम्मेक दर्सन, सम्मेक घ्यान और सम्मेक चरित्व ठीक है लेक्स वाल पर आते हैं जान धर्म के पांच महावर्त महावर्त क्या था तो ये जो 4 है आपके अगर आप से सवाल यहां पर आ जा जाए महाविर्ड स्वामी अगर इसकी बाद कर ले इनकी बाद कर ले जल्म इनका जल्म कब होता है पहले तो यह ियाद रखेगा पांसोचालिस इसा पुरूण और कहां पीवा था यह भी याद रखेगा कुंड गराम कहां कुंड गराम कहां पे वैशाली कुंड गराम वैशाली बिहार में ठीक है यह होगा अगर आपसे सवाल आजाए कि यह तो इनका जन्म हो गया इनका अगर बात करें इनकी मृत्यू कहा होती है यह जो मृत्यू होती है यह कहा होती है यह ध्यान आपको रखना है इनकी जो मृत्यू होती है पावापुरी कहा होती है पावापुरी राजगीर राजगीर कहां आपके बिहार में इनकी मृत्यू होती है पावापुरी राज तो 540 इसा पुरूव में जल्म होता है 468 में मृत्य होता है पावपुरी राजगीर भिहार में कुण गरामिन का जल्म होता है नेख सवाल प्याते गुमतेसवर की मुर्ति या बाहु बली की मुर्ति कहां है ता स्रवन विल्गोला यह है कहां करनाटक में कल्प सुत्र की रचना किस ने किया था भद्र बाहू ने किया था जिसमें जैनत्र ठंकरों की क्या है इसमें जीवनी शामिल है अब आते हैं महावीर स्वामी का जन्म अभी मैं बात करी है था 540 से अपुर्व कुंड ग्राम बैसाली बिहार में होता है निर्ग्रंथ जिसको क अर्पश्गीर बिहार में होता है बात करों की दीवार यूद होता है इंपॉर्टंट से तराइन का पर्थम यूद 1191 में होता है प्लित्वी राज चोहन और मुव्मद गोरे के चंदर वरदाई ॥ि के दोबारा प्रीथ वर राज रासों की रशना की यह थी बात करें चंदावर के उतका बूगा था एक आनुसार करम में बताईए पहला गुलाम बंस दूसरा खिली वंस तिसरा तुगलग बंस चौथा सयद बंस और पच्मा लोदी वंस तो गुल खिले तो सासलो ऐसा ट्रिक पर भी आप इसे याद रख सकते हैं लाख बक्स या लाखों का दान देने वाला किसे कहा जाता था कुतुब दिन एवक को धाय दिन का जोपरा किसने बनवाए था कुतुब दिन एवक ने बनवाए था कहा हम अजमेर राजस्थान और संस्विद्ध विद्याले को तरवा कर कुतुब दिन कुतुब मिलार का निर निर्मानकार्य को पूरा किसने करवा Coup बर्दमस क्या होता है क्या होट है ढिङ सब्सकर तो जाता है Ť 40 गुलाम सरदारों का संघठन की शुरत किस ने किया तो तुतमिस ने किया था और बलमन इसे समाप्त गया था दिली प्रशासं करने वाली पहली महिला मुश्रिम शाशी का थी रजिया बेगम और इनकी जो मृत्यू होती है रजीव वेगम की कहा होती है केथर हरियाना में सिजदा और पैगोस most important question है सिजदा और पैगोस प्रथा किस ने सुरू किया था बलबन ने किया था और बलबन की एक और निती ध्यां रखीगा बलबन बात करें बिजय नगर समराज के स्थापना कब और किस ने किया था 1336 में हरियर और बुक्का के ये दो भाजियों ने किया था वह बात करते हैं कि 50 रुपे के नोट बात अगर करें यहाँ पर 15 रुपे नोट पर किसका चितर अंकीत हमपी ठीक है तो यहाँ पर बात हुरी थी कर्नाटक यहाँ पर हरियर वह भुक्काई हो गया 1336 हो गया और चली तो 15 रुपे के नोट पर किसका चितर अंकीत हमपी का करना है कहा है कर्नाटक बे 100 रुपे के नोट पर किसका चितर अंकीत है राणी की वाप कहा है गुजरात हुए स्टितिक ध्यार रखेगा और अश्ट एक परधान भी होता है वो सीबा जी के दर्वार में थे तो अगर पूछ लेए कि कृष्ण देवराय कौन से बंस समंदित थे तालुकात रखते तो तलुबंस से किस सबसे परतापी राजा हुए और इनकी एक बहुत ही फेमस गरंथी जिसका नाम था आमुक्त मालिदा तो इनकी पूसा के किस की किसी गरंथ है कृष्ण देवराय की जो है इनकी गरंथी मनुचरीतम किस ने लिखा था अलसानी ठीके अलसानी पदेन ने लिखा था और इन्हें तेलकु साहित का पिता महा कहा जाता है अलसानी पदेन को पांड तो सुरु चक्या मिशल से था ध्यान रखना आपको बिठल स्वामी मंदिर का निर्मान किस ने करवाय था कृष्ण देवराय ने करवाय था और अभी मैंने बता है कि तिलुवन से के यह प्रतापी राजा थे ताली कोटा या जिसको राक्षत तांगरी भी कहा जाता है या ब का पतन हो गया रज्म नामा किसका फार्से उनवादे महाभारत का है और अकबर के दरवार में इसके अनवाद होती है और ला सवाल है सूर सिंद जनपत की रजधानी क्या थी मौत्फुराती जो सुला जनपत था उसका आप सुला जनपत की जितने भी राजधानी है वो लगी कमेंन कर गिता